आज मैं बनाऊँगी मटर और कुलचे। पहले मैंने मटर को छः घंटे पहले पानी में भिगो दिया था। इसके बाद मैं उसमें थोड़ा सा सोडा डालूँगी और खाने वाला नमक उसमें थोड़ा सा ही डालूँगी, सफ़ेद वाला। इसके बाद पानी डालकर मैं इसको उबलने के लिए रख दूँगी। एक सीटी इसमें लगा दूँगी जो कि हमारी मटर अच्छी तरह से पक जाए। इधर मैंने मैदा ली हुई है, उसमें थोड़ा सा खाने वाला सोडा डाला है। उसमें स्वाद अनुसार थोड़ा सा ही नमक डाला है और इसके बाद मैं उसमें एक चम्मच पिसी हुई चीनी डालूँगी। फिर मैंने सरसों का तेल डाल दिया है और मैंने दही लिया हुआ दही को भी थोड़ा सा पानी डालकर उसको अच्छी तरह से फेंट लिया है। क्योंकि मैं इसको दही से ही गूँथूँगी, दही से गूँथने से अच्छे बनते हैं, फूलते भी अच्छे हैं, इस वजह से इसको दही डालकर ही गूँथ लूँगी। यहाँ पर मैं इसको गूँथ रही हूँ। अब यहाँ पर मेरा ये गुथ चुका है और मैंने इसको कटोरे में कर कर ऊपर पॉलीथीन लगा दी। इसको दस मिनट के लिए मैंने रेस्ट पे छोड़ दिया है, जो कि हमारा अच्छी तरह से फूल जाए। अब मैं यहाँ पर प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, अदरक है, इनको काट लूँगी। अब मैंने यहाँ पर मसाले लिए हैं, हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर लिया है, थोड़ा सा गरम मसाला लूँगी, काली मिर्च पाउडर लूँगी। इसके बाद मैं उसमें थोड़ा सा आमचूर और चाट मसाला डालूँगी और थोड़ा सा इसमें काला नमक डालूँगी। काला नमक डालने से स्वाद ज़्यादा अच्छा आता है सब्ज़ी में, इसलिए थोड़ा सा इसमें काला नमक डालूँगी। काला नमक जब इसमें पड़ जाएगा फिर मैं इसको पानी डालकर इसका घोल बना लूँगी। इधर मैंने थोड़ी सी मटर ली हुई है, मटर को मैं पीस लूँगी। इस तरह से ही इसको पीस लूँगी, जो कि मेरी मटर जो बनेगी थोड़ा उसका रस गाढ़ा हो जाए, इस वजह से इसको थोड़ा सा पीस लिया है। इधर मैंने कढ़ाई में तेल डाला, उसमें हींग और जीरा डाला है। इसके बाद मैंने जो प्याज काट कर रखा हुआ था, थोड़ा सा इसमें प्याज डालूँगी। ज़्यादा प्याज नहीं डालूँगी, थोड़ा सा ही इसमें डालूँगी प्याज। प्याज हमारा हल्का ब्राउन हो जाएगा। इसके बाद मैंने जो मसाले तैयार किए थे मसाले डाल दूँगी। मसाले को भूनूँगी इतना जो कि मसाले हमारे तेल छोड़ जाए अच्छी तरह से। जब हमारे मसाले तेल छोड़ जाएँगे, इसके बाद मैं इसमें मटर डालूँगी। यहाँ पर मैंने पहले मट, साबुत मटर डाली हुई है, इसको थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी। इसके बाद मैंने जो मटर पीस कर रखी हुई थी वो भी इसमें डालकर अब इसको फ्राई करूँगी। इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लूँगी जो कि हमारी खाने में अच्छी बने, टेस्टी बने, इस वजह से मैं इसको पहले अच्छी तरह से फ्राई जब कर लूँगी, जब ये हमारे अच्छी तरह से हो जाएँगे फ्राई, इसके बाद मैं इसमें पानी डाल दूँगी। पानी इसमें इतना डालूँगी, ना ज़्यादा पानी ज़्यादा डालूँगी ना कम डालूँगी, और पानी को हल्का गर्म करके ही डालूँगी, पानी ऐसे नहीं डालूँगी। पानी को गुनगुना कर लिया मैंने, पानी तब डाला है। अब इसको एक उबाल आने के लिए रख दूँगी। इसमें मैंने एक नींबू का रस भी डाल दिया है, जो कि हमारे थोड़े खट्टे से हो जाए। अब यहाँ पर मेरे बन बन चुके हैं, तो मैंने इसमें थोड़ा सा प्याज डाला है और टमाटर डाल डालूँगी। टमाटर पड़ जाएँगे हमारे, फिर मैं इसको इस तरह से मिक्स कर लूँगी। अभी प्याज हमारा कम है तो मैं इसमें थोड़ा सा प्याज और डालूँगी, इसलिए मैंने थोड़ा सा प्याज ऊपर से और डाल दिया है। अब यहाँ पर ये मेरे प्याज भी पड़ चुका है। इसके बाद अब मैं इसमें हरा धनिया डाल दूँगी। हरा धनिया डालने के लिए तब हमारे ये बन के तैयार हो जाएँगे मटर। कुलचे से खाने के लिए मटर हमारी बनकर यहाँ पर ये तैयार हो चुकी है। मैंने धनिया भी इसमें डाल दिया है। अब मैंने मैदा, देखो मैदा भी हमारा अच्छी तरह फूल चुका है। मैदा को इस तरह से मैं करके निकाल लूँगी। अब मैं इसकी लोई काटूँगी। लोई इसकी ज़्यादा बड़ी नहीं काटनी है, छोटी नहीं काटनी है। आपको जिस हिसाब से बनाने हैं तो उस हिसाब से आप इसकी लोई काट सकते हैं। यहाँ पे मैं इसको बेल रही हूँ और इधर मेरा तवा भी गर्म हो रहा है। अब मैंने यहाँ पर इसको बेल लिया। इस एक तरफ़ इसके पानी लगाऊँगी मैं। यहाँ पर मैं इसमें पानी लगा रही हूँ। तवा पे भी मैंने थोड़ा सा पानी डाला है। अब उसके ऊपर मैं डाल दूँगी और इसको किसी दूसरे बर्तन से ढाँक के रख दूँगी। यहाँ मैंने भगोने से ढाँका हुआ है और देखो हमारा ये फूल भी रहा है। अब इसके बाद ये हमारा एक तरफ़ यहाँ पर ऐसे हो गया। इसके बाद मैं इसको पलट के दूसरी तरफ़ भी सेंकूँगी इसको। इसको डबल सेकना होता है। पहले इसको इस तरह से ही सेंक कर मैं इसको अलग कर लूँगी। इसके बाद मैं तवे पे थोड़ा सा मक्खन लगाऊँगी। आप मक्खन लगाओ, घी लगा सकते हो, कुछ भी लगाओ। फिर मैं इस पर जो कुलचे तैयार कर रही हूँ उस पर भी लगाऊँगी। थोड़ा सा हरा धनिया इस पर डालूँगी। हरा धनिया डालने के बाद इसको धीमे धीमे सेंकूँगी। सेंक लेने के बाद यहाँ पर देखो हमारी थाली भी लग चुकी है और हमारे मटर और कुलचे तैयार हो गए हैं। और आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें।